नमस्कार, आइए आज बनाते हैं palakpaneer. palakpaneer खाने में बहुत स्वादिष्ट लगता है और हेल्थ के लिए अच्छा भी माना जाता है। palakpaneer की सब्जी को पौष्टिक सब्जियों में माना जाता है और सभी इसे बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए देखते हैं palakpaneer की सब्जी को कैसे बनाते हैं। इसके लिए आधा किलो पालक लीजिए, साफ करके तीन चार बार पानी से धो लीजिए। पालक को रफली काट लीजिए और चौथाई चम्मच नमक और चौथाई गिलास पानी के साथ पाँच मिनट उबाल लीजिए। पालक को पूरी तरह से ठंडा कर लीजिए और मिक्सी में पीस करके पेस्ट बना लीजिए। साथ में पनीर ले लीजिए। पनीर एक किलो फुल क्रीम दूध से घर पे बनाया है। इसकी रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। दो बड़े-बड़े टमाटर, दो इंच अदरक का टुकड़ा, आठ हरी मिर्च लेकर मिक्सी में पीस लीजिए और पेस्ट तैयार कर लीजिए। palakpaneer की सब्जी के कलर को ग्रीन रखने के लिए हम लाल मिर्च का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तड़के के लिए एक चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच हींग ले लीजिए। आधा आधा चम्मच नमक, हल्दी और एक एक चम्मच कसूरी मेथी और धनिया ले लीजिए। पालक उबालते समय नमक इस्तेमाल किया है, उसे ध्यान में ज़रूर रखिए। कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी गरम कीजिए। घी गरम होने पर हींग जीरा डाल दीजिए और क्रेकल होने दीजिए। जीरा क्रेकल होने पर हरी मिर्च, अदरक और टमाटर का पेस्ट डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिला लीजिए। साथ में सभी मसाले डाल दीजिए और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लीजिए। देखिए, टमाटर के मसाले ने कढ़ाई छोड़ दी है, मसाला भुन गया है। अब पालक का पेस्ट डाल करके अच्छी तरह से मिला लीजिए। पनीर डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। एक कटोरी पानी डाल दीजिए, साथ में दो चम्मच दूध की मलाई डाल दीजिए और अच्छी तरह से मिला लीजिए। कढ़ाई को ढक दीजिए और धीमी फ्लेम पर पंद्रह मिनट पकने दीजिए। पंद्रह मिनट बाद ढक्कन हटाएँ और आधा चम्मच गरम मसाला डालकर अच्छे से मिला लीजिए। लीजिए, palakpaneer की स्वादिष्ट सब्जी बनकर तैयार है। तैयार सब्जी को डोंगे में निकालकर मलाई से गार्निश कीजिए और चावल, पूड़ी, पराठा या रोटी के साथ खाने का आनंद उठाइए।
तो इस स्वादिष्ट सब्जी को आप भी बनाइए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।